नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आप सभी का जो है SSC में स्वागत करता हूं। आज मैं आप सभी के साथ भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के महत्वपूर्ण अध्याय 1918 में हुई दो महत्वपूर्ण घटना, खेड़ा आंदोलन और अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन के बारे में चर्चा करूंगा। लेकिन इससे पहले मैं चाहूँगा कि जो भी पिछले लेक्चर वीडियो में रिकॉर्ड हुआ था, जिस घटना के बारे में मैंने चर्चा किया था, उसको पुनः एक बार आप सभी के सामने प्रस्तुत कर दूं। उसमें हम लोगों ने उन्नीस सौ तेरह ईस्वी से लेकर के उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी के बीच की महत्वपूर्ण घटना के बारे में चर्चा किया था। आइए जानते हैं। उन्नीस सौ तेरह गदर पार्टी की स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ चौदह कामागाटू मारू प्रकरण के नाम से विख्यात था। उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में ही महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। उन्नीस सौ सोलह होम रूल लीग की स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ सत्रह चंपारण सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है। आते हैं हम लोग अब उन्नीस सौ अठारह ईस्वी, जिसके बारे में हम लोग तुरंत चर्चा करेंगे। देखिए, उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में महत्वपूर्ण घटना हुई थी खेड़ा सत्याग्रह। उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में कौन सी घटना घटित हुई थी? खेड़ा सत्याग्रह। उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में आपको जो है प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ था, लेकिन फिलहाल हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे खेड़ा सत्याग्रह के बारे में। क्वेश्चन पूछे, खेड़ा सत्याग्रह कब आरंभ हुआ था? उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में। आइए तो जानते हैं खेड़ा सत्याग्रह क्या है। खेड़ा जो है गुजरात का एक जिला है। यहाँ की मिट्टी बहुत ही उपजाऊ थी, जहाँ पर मुख्य रूप से खाद्य फसल तंबाकू का उत्पादन होता था, रुई का भी वहाँ पर उत्पादन होता था। यानी इसके लिए वह एक सुलभ बाजार था, जहाँ पर काफ़ी मात्रा यानी काफ़ी अधिक जो है धनी किसान थे, जो कि पटीदार कहलाते थे। इसके अतिरिक्त वहाँ पर किसान, भूमिहीन, कृषक भी रहते थे। हुआ क्या, उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में जो है खेड़ा जिला में भीषण दुर्भिक्ष के कारण गुजरात के खेड़ा जिले में पूरी फसल बर्बाद हो गई। ठीक है, क्या हुआ था उन्नीस सौ अठारह में? वहाँ पर भीषण जो दुर्भिक्ष पड़ा था, जिसके कारण साल भर के किसान के जो मेहनत थे वे बेकार पड़ गए, फसल बर्बाद हो गई। फिर भी सरकार ने किसानों से मालगुजारी जो है वसूल करने की प्रक्रिया जारी रखी। ठीक है, किसानों ने मांग की कि लगान माफ़ किया जाए। क्यों? क्योंकि फसल उत्पादन तो हुआ नहीं था और राजस्व संहिता जो था, यानी राजस्व के वसूलने के अनुसार जो नियम था वह बताया गया था उस नियम में कि यदि फसल का उत्पादन एक चौथाई से कम हो, अर्थात पच्चीस प्रतिशत से कम हो, तो किसानों से लगान नहीं लिया जाएगा। लेकिन सरकार जो क्या थी, ठीक इसके विपरीत थी, वह मान नहीं रही थी, लगान उनको चाहिए था। हुआ क्या, कुछ समय बाद जो है मुंबई के दो वकील, कहाँ के? मुंबई के दो वकील विजय पटेल और जी के पारिख ने इस संबंध में छानबीन की और वे इस नतीजे नतीजे पर पहुंची कि उपज का एक बड़ा हिस्सा नष्ट हो चुका था, परंतु सरकार इससे सहमत नहीं थी।
उस समय जो खेड़ा का कलेक्टर था वह निर्णय लिया कि लगान माफ करने की जो है मांग जो है कोई औचित्य नहीं है। सरकार की यह धारणा थी कि बाहर के लोगों ने किसानों को भड़काया है, अर्थात सरकार यह सोच रखती थी, यह सोचती थी कि किसानों ने यह मांग नहीं की थी, वरन इसके लिए उन्हें बाहर के लोगों ने भड़काया था जो कि होम रूल लीग और गुजरात सभा से संबंध रखते थे। इस समय गुजरात सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो गांधी जी थे, ठीक है। जबकि बात वह नहीं था, बात वास्तव में जो है मोहनलाल पांडे जैसे स्थानीय गांव के नेताओं ने जो उठाई थी, यानी सर्वप्रमुख जो है, यानी सर्वप्रथम इस मामला को किसने उठाया था? तो वहाँ के एक स्थानीय किसान था जो है मोहनलाल पांडे। कौन था जी? मोहनलाल पांडे। खेड़ा जिला के युवा अधिवक्ता वल्लभ भाई पटेल, इंदुलाल याज्ञिक एवं अन्य युवाओं ने गांधी जी के साथ खेड़ा गांव का जो है दौरा किया, क्योंकि गांधी जी उस समय जो है आपको जो है गुजरात सभा क्या थे, अध्यक्ष थे। इनके साथ जो है वहाँ के जो भी थे, जैसे युवा वकील थे वल्लभ भाई पटेल, इंदुलाल याज्ञिक और इनके साथ जो है बहुत जो लोग थे, वे लोग मिलकर जो है गांव का दौरा किए। और गांधी जी यह वहाँ पर बताए कि किसानों का जो अधिकार है वह जो वैध है, वे लगान नहीं दे। लेकिन सरकार ने इस पर कोई ध्यान नहीं दिया। गांधी जी ने किसानों को यह राय दी कि वो अपना लगान न दे और किसानों का उत्साह बढ़ाने के लिए जो है गांधी जी गांव-गांव घूमे और लोगों को निडर बनाए। गांधी जी ने 22 मार्च उन्नीस सौ अठारह को जो है सत्याग्रह प्रारंभ कर दिया। 21 अप्रैल के दिन सत्याग्रह अपनी चरम सीमा पर पहुंच गई। उस दिन तेईस सौ सैंतीस किसानों ने यह शपथ ली कि वे लगान नहीं देंगे। सरकार ने यह आदेश जारी किया, क्योंकि अब जो है चरम सीमा पर आंदोलन पहुंच गई थी, जिसके कारण सरकार मजबूरन जो है यह आदेश जारी किया, लगान की वसूली केवल उन्हीं किसानों से की जानी चाहिए जो कि उसको दे सकते हैं, गरीब किसानों पर इसके दबाव जो है नहीं डाला जाएगा। गांधी जी ने जब यह सरकार की घोषणा सुनी तो खेड़ा सत्याग्रह को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। और खेड़ा के जो है बहुत से गांवों में सत्याग्रह जो वापस ले लिया गया। इस तरह से गांधी जी की जो है विजय प्राप्त हुई, तो खेड़ा सत्याग्रह समाप्त हुआ और वहाँ के जो भी निर्धन किसान थे उनसे कम मालगुजारी वसूला गया। तो यह था खेड़ा आंदोलन का जो है महत्वपूर्ण अध्याय। अब हम लोग जानेंगे 1918 में ही एक महत्वपूर्ण घटना घटित हुई थी, अहमदाबाद मिल हड़ताल आंदोलन। अहमदाबाद यह भी जो है गुजरात में ही स्थित है, जानेंगे। लेकिन एक छोटा सा इसमें हम देखिए कोष्ठ में लिखे हुए हैं आप लोग को कि यहीं पर जो है गांधी जी ने प्रथम भूख हड़ताल की थी। जानते हैं यह मामला क्या है। अहमदाबाद में मिल मालिकों और मजदूरों में प्लेग बोनस, किसको लेकर के, प्लेस प्लेग बोनस को लेकर जो है विवाद छिड़ा था। अब जानेंगे कि प्लेग बोनस क्या था, इसकी बैकग्राउंड क्या थी। देखिए 1917 ईस्वी में, अर्थात 1917 ईस्वी के आसपास अहमदाबाद जो है वो औद्योगिक नगर के रूप में विकसित हो रहा था। यानी गुजरात का जो अहमदाबाद नगर था क्या था, नगर के रूप में, यानी औद्योगिक चरण वहाँ पर प्रारंभ हो रहा था। इसके लिए मजदूरों की अति आवश्यक थी, लेकिन मजदूर की संख्या क्या थी, कम थी, श्रमिकों की संख्या कम थी। तो मिल मालिकों ने सोचा कि उन्हें आकर्षित करने के लिए उनकी मजदूरी को बढ़ा दिया जाए, ऊंची दर कर दिया जाए, जिससे वह अधिक से अधिक काम करेंगे और रुकेंगे। लेकिन हुआ क्या कि उस समय उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी के आसपास लगभग प्लेग महामारी फैल गई। और प्लेग महामारी फैल गई तो हुआ क्या कि श्रमिक जो है शहर छोड़कर गांव जाने लगे, इससे और श्रमिक की संख्या कम हो गई। तो फिर मिल मजदूर मिल मालिकों ने यह दिमाग लगाया, यह घोषणा किया कि नहीं, अब उनको प्लेग बोनस दिया जाएगा, अर्थात आपको जो है वहाँ पर जो काम करेंगे, मजदूरी करेंगे, उससे अलग एक बोनस के रूप में दिया जाएगा। और बोनस क्या होता था, तो जो कभी-कभी साधारण मजदूरी जो होती थी उसके लगभग पचहत्तर परसेंट तक होता था। लेकिन जब महामारी समाप्त हो गई तो मिल मालिकों ने इस भत्ते को क्या कर दिया, समाप्त करने का निर्णय लिया। अब जब समाप्त करने का निर्णय लिया तो इससे मजदूर जो है क्या हो गए, क्रुद्ध हो गए। क्रुद्ध क्यों हो गए, तो देखिए अभी अभी क्या हुआ था कि आपका जो उन्नीस सौ अठारह में ही विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति हुई थी, जिसके प्रभाव के कारण जो है बहुत से वस्तु महंगा हो गया था, यानी महंगाई बढ़ गई थी। तो मजदूर सोचते थे कि जो बोनस मिल रहा है उससे कुछ उनको रिलीफ हो रही है। मजदूर अब कह रहे थे कि नहीं, बोनस को समाप्त नहीं करना है, जो है आप हमको कम से कम इसमें पचास परसेंट की वृद्धि कीजिए। लेकिन जो मालिक थे, मिल मालिक, वो कह रहे थे कि नहीं, बीस परसेंट जो है आपको हम वृद्धि कर सकते हैं, यानी जो मजदूरी कर रहे हैं उसके बीस अधिक बीस परसेंट जो है क्या करेंगे, बोनस देंगे। इसी बात को लेकर के जो है वहाँ पर मजदूर और मिल मालिक के बीच जो है क्या था, झगड़ा चल रहा था, यानी उनके जो है विवाद छिड़ा हुआ था। उसी समय क्या हुआ कि मजदूरों के समर्थन में जो है गांधी जी उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में पहली बार भूख हड़ताल किया था। आइए और देखते हैं। अहमदाबाद के अंग्रेज कलेक्टर गांधी जी से मिल मालिकों पर श्रमिकों से समझौता करने के लिए तथा दबाव डालने के लिए अनुरोध किया, क्योंकि अब ध्यान देंगे, मिल मालिक में एक अंबालाल साराभाई गांधी जी के मित्र थे। मिल मालिक में से क्या था, एक जो थे अंबालाल साराभाई, वो गांधी जी के मित्र थे। कैसे मित्र थे, ध्यान देंगे, इन्होंने साबरमती आश्रम के निर्माण में अधिक मात्रा में दान दिया था। ठीक है, जो साबरमती के आश्रम, साबरमती आश्रम की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में, उसमें जो है अंबालाल साराभाई ने जो काफ़ी सहयोग किया था। इनकी बहन अनुसुईया बेन जो थी वह भी गांधी जी के साथ थी और इन लोगों से विचार विमर्श करके विचार विमर्श करके जो है गांधी जी ने आंदोलन को आगे बढ़ाया। मिल मालिकों ने मजदूरों को बीस परसेंट जो है बोनस देने के लिए थे, आपको बता चुके हैं, और धमकी दी कि जो बोनस स्वीकार नहीं करेगा वह नौकरी से बाहर कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर जो है क्या हुआ कि मिल मालिक जो थे वे कहे, मजदूरों को धमकी दी कि जो भी बीस परसेंट बोनस पर काम नहीं करेगा वह क्या होगा, उसे नौकरी से निकाल दी जाएगी। गांधी जी ने मजदूरों को पैंतीस परसेंट बोनस जो है देने की जो है क्या की वकालत की। अर्थात ध्यान देंगे यहाँ पर गांधी जी क्या हुआ कि वे भी संज्ञान लिए कि क्या मिल मालिक की भी आर्थिक स्थिति कैसी है, मजदूरों को और दोनों को जो है ध्यान रखते हुए अध्ययन करने के बाद यह घोषणा किया कि नहीं पचास परसेंट जो क्या है अधिक है। इसको न्यायपूर्वक समझते हुए उन्होंने कहा कि मजदूरों को कम से कम कितना पैंतीस परसेंट जो है बोनस मिलनी चाहिए और इसका समर्थन भी किया। पंद्रह मार्च को गांधी जी ने घोषणा की कि जब तक कोई समझौता नहीं होता भूख हड़ताल पर रहेंगे। मजबूर होकर मिल मालिक ने समझौता करने को तैयार हो गया और सारे मामले एक ट्रिब्यूनल को सौंपा गया। क्या किया गया, एक बोर्ड को सौंपा गया और ट्रिब्यूनल ने क्या किया, अध्ययन किया और उसने श्रमिकों का पक्ष लिया और कहा कि भाई मजदूर को जो है पैंतीस परसेंट बोनस दिया जाए। इस तरह से जो है मजदूरों को जो है पैंतीस परसेंट बोनस देने के जो है मिल मालिक सहमत हो गए और गांधी जी ने क्या किया, यह आंदोलन समाप्त हुआ। इस तरह से जो है भारतीय स्वतंत्रता संग्राम इतिहास के दो महत्वपूर्ण आंदोलन, खेड़ा आंदोलन और अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन क्या हुआ, समाप्त हुआ। यानी गांधी जी पंद्रह में लौटते हैं तो उसके बाद जो है कुछ दिन राजनीतिक से बाहर रहते हैं और तीन आंदोलन करते हैं जो गांधी जी को अपने सत्याग्रह प्रयोग को और सफल बनाता है। वो कौन कौन आंदोलन है, चंपारण सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह और जो है अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ जो है मैं नेक्स्ट घटना के बारे में चर्चा करूंगा जो महत्वपूर्ण है, आप उसको देखना ना भूलें। इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और whatsapp group में जुड़ना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।